हेलो किसान साथियों, ये जो mushroom compost white button mushroom है, इसकी आज लेवलिंग की जा रही है, क्योंकि ये बैग जो है compost बिल्कुल स्पॉन है और इस वक्त केसिंग के लिए तैयार है। तो इस तरह से सबसे पहले आपने लिफाफा खोलना है और ऊपर से उंगलियों की सहायता से पूरा जो बैग है वो उखाड़ा मारना है, उसमें उसको नरम करना है और हल्के हाथों से उसको प्रेस करना है। पहले लिफाफे की साइडों को प्रेस करना है ताकि जो केसिंग है आपकी नीचे तक ना घुस सके और जो केसिंग है आपकी टॉप पे ही रहे। इस तरह से आपने पूरी तरह फिर साइड वाली जो सतह है वो प्रेस करनी है और इस तरह से आपने बिल्कुल एक इसका लेवल है एक सही तरीके से करना है। और उसके बाद आपने इसका जो लिफाफा है इस तरह से फोल्ड कर देना है ताकि जो केसिंग आप डालेंगे उसका आपको पता लगे। और लगभग एक से डेढ़ इंची आपने इस जो प्लास्टिक की पन्नी है इसको आपने लेबल की हुई compost से एक इंची ऊंचा रखना है ताकि इसमें आपको पता लग सके कि आपने कितनी इसमें जो है केसिंग डालनी है। और आपने, मैं आपको बिल्कुल करीब से दिखाऊंगा किस तरह की लेबलिंग होनी चाहिए आपकी। इस तरह से जो बैग है बिल्कुल पूरी के पूरी तरह एक लेवल में होना चाहिए, ये आप देख सकते हैं इस तरह से। और इस वक्त हमारे जो रूम्स हैं वो तैयार है केसिंग के लिए और यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से जो है हमारी केसिंग जो है वो की जा रही है। पूरा के पूरा जो हॉल है ये हमने लेबलिंग कर दी है। बस कुछ ही टाइम में अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरह से आपने जो केसिंग करनी है। इस तरह से जो है इसका कार्य किया जा रहा है। ये ऊपर तक इसके रैक्स हैं। ये जो हम बार बार आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से ये जो बैग की आपने कंडीशन देखने की, बैग की जो compost है तैयार है कि नहीं है। ये जो आप येलो कलर में मॉइस्चर जो होता है, जब येलो कलर में ये पानी जो इसका येलो कलर में आ जाए तो समझ लीजिए बैग केसिंग के लिए तैयार है। आप उसी टाइम ही इसकी केसिंग करें। और इस तरह से सबसे पहले इन बैगों को अच्छे से लेबल कर लें और उसके उपरांत आपने इस पर केसिंग डालनी है।